नवा रायपुर स्थित हिदायतुल्ला नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी में तीन दिवसीय मूट कोर्ट प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। 17 से 19 मार्च तक आयोजित इस कार्यक्रम के मुख्य अतिथि चीफ जस्टिस गौतम भादुड़ी थे। उन्होंने कार्यक्रम में हैदराबाद, कोलकाता, भोपाल, ओडिशा, नागपुर, सोनीपत और पुणे के जाने माने लॉ स्कूलों के छात्र इस कार्यक्रम में शामिल हुए। चीफ जस्टिस श्री भादुड़ी ने बताया कि इस प्रतियोगिता में देश भर के 38 संस्थानों के विद्यार्थी हिस्सा ले रहे हैं। विश्वविद्यालय द्वारा इतने बड़े कार्यक्रम का प्रबंधन बेहतर तरीके से किया जा रहा है।
ये मूट कोर्ट कंपटीशन यहाँ पे जो संपन्न हुआ, उसमें 38 कॉलेजेस जो हमको इंफॉर्मेशन मिली, भाग लिए सबने। और ये ट्रिमेंडस एफर्ट है एचएनएलयू का, पूरे स्टाफ का, ताकि इसमें लोग इतने भाग लिए, इतने बच्चों को मैनेज करना तीन दिन तक और ये कंपटीशन में भाग लेना मतलब ये अपने इनकी पर्सनालिटी को डेवलप करना, उसमें अपनी खामियों को देखना, ताकि अपने भविष्य में वो सक्सेस हो। उसके लिए दे आर ऑल जो इनके पूरी मैनेजमेंट है, बहुत बधाई के पात्र है।
हिदायतुल्ला विश्वविद्यालय के कुलपति डॉक्टर वीसी विवेकानंदन ने बताया कि विश्वविद्यालय द्वारा अगली बार अंतर्राष्ट्रीय मूट कोर्ट प्रतियोगिता का आयोजन भी किया जाएगा।
Today is from next year onwards, the Hidayatullah National Moot Court Competition will become Hidayatullah International Moot Court Competition, which will be held between March 15th and 17th of 2024.
विश्वविद्यालय के रजिस्ट्रार डॉक्टर उदय शंकर ने अगले साल अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कार्यक्रम किए जाने की सराहना करते हुए कहा कि इससे लॉ के छात्रों को और अधिक जानकारियाँ मिल सकेंगी।
विधि विश्वविद्यालय का ये एक फ्लैगशिप इवेंट है, जो अपने तेरहवें एडिशन को इस साल मनाया, जिसमें अड़तीस टीमों ने भाग लिया और उसमें यूपीएस की टीम जीती। और साथ ही साथ हमारे माननीय वाइस चांसलर साहब ने ये भी अनाउंस किया है कि अगले साल से ये ये जो कंपटीशन है, वो जो है इंटरनेशनल होगा और अगले साल से इंटरनेशनल कंपटीशंस के अनाउंसमेंट उन्होंने किया है, जिसको हम काफ़ी लोग जो है सराहनीय करते हैं।
कार्यक्रम के अंतिम दिन प्रतियोगिता में जीत हासिल करने वाले विद्यार्थियों को पुरस्कृत किया गया।